अजमेर के किशंगड एयरपोर्ट पर प्लेन क्रेश होने की सूचना मिलने के बाद अजमेर संभाग का सबसे बड़ा जेलेन अस्पताल प्रशासन संपूर्ण व्यवस्था के साथ अलट मोड पर तैनात हो गया। मामले में कुछ देर बाद मालूम हुआ कि यह एयरपोर्ट प्रशासन की ओर से मौकड्रिल की गई थी, जहां बताया गया कि एक प्लेन एयरपोर्ट क्राश हो गया, जिसमें कई लोगों के हताहत होने की जानकारी मिली और बड़ी संख्या में लोग घायल हुए हैं, जिन्हे जेल इन अस्पताल लाया जा रहा है, इस तरह की सूचना मिलने के बाद अजमेर जेल प्रशासन ने भी अपने व्यवस्थाओं को परखा, इस दोरान अजमेर जेल इन अस्पताल की लगभग सौ से सभासद डॉक्टर नर्सिंग कर्मी और वार्ड बॉय के साथ ही अन्य स् अमाम घायलों को इलाज मिल सके, लेकिन कुछ देर बाद ही पता चला कि यह प्रशासन की ओर से मौक ड्रिल की गई है, जिसे लेकर सभी ने राहत की सांस ली कैजवल्टी के सारे बैड हमने खाली कर दिये, सारी दवाईयां जो हमारे पर स्टोर में इदादर उपलब थी, उन समका अमग वाली है, ऐसा हमारे पर जो खबर है करीब करीब सौ यात्रि एरपोर्ट में प्लेन में सवार हैं, और काफी उसमें हताहत हुए हैं, ऐसा खब सारे अधिकारी, बड़े बड़े बिभाग अध्यक्ष और सभी अमारे जो सुप्रिण महुद है, कारवाग सुप्रिण महुद हैं, प्रिंसल साब भी हमें यहीं ऑफिस में बैठे हुए हैं, वो भी पूरी घटना करी हर मिनिट मिनिट में जानकर ही लिए रहे हैं, और प पड़ेगे तो वो भी हाँ, कभी भी किसी वक्त आ सकते हैं, और अपने अफिस में गठे हुए हैं